Hair loss आज के डेट में इंडिया के लोगों में बालों के जढ़ना एक सीरियस सुबनते जा रहा है जो चीज पचास या साथ साल के उम्रे में होना चाहिए था वो प्रॉब्लम आज 20 से 30 साल के उम्रे के जुबाओं में दिखाई दे रहा है अब मेंसे जो इस वीडियो को देख रहे हो उनमें से 5 में से 3 लोग ऐसे जरूर होंगे जिसका बाल बहुत तेजी से जढ़ रहे है या फिर जढ़ चुका है जिसके वज़े से आपको हर तरब आदिवासी हेर ओल जैसे अलग-अलग प्रोड़क्त की अडवेडिस्मेंट दिखाई दे रहा है क्योंकि इंडिया में ये मार्केट बहुत तेजी से एक्स्प्लोड कर रहा है तो क्या सच्चा ही है इसके पीछे इतना हेर लोस जादा क्यों हो रहा है क्या कुछ ऐसा प्रोड़क्त सच में है जो हमें यूज करना चाहिए क्या हमें हेर ट्रांस्प्लन करवाना चाहिए क्या नेगडिव इंपक्ट पड़ता है इसका तो चली आजके इस वीडियो में हम इन सारे चीज़ों को समझने की कोशिस करते है डीटेल्स ने दोस्तो हेर लॉस को समझने के लिए हमें सबसे पहले ये समझने जरूरी है हमारे हेर ग्रोथ कैसे होता है बतलब हमारे स्काल्प में बाल उगने से उसके जड़ जाने तक क्या प्रोसीडियो रहता है दोस्तो हमारा बाल बनते कैरोटीन से कैरोटीन एक प्रोटीन होता है जो की कलरलेस है बालो की स्ट्रक्चर को आगर देखे तो इसकी तीन भाग होता है बालो का सबसे बाहर का हिस्सा होता है क्यूटिकल जो की डेट सेल से बना होता है यह हिस्सा बाकी अंदर की हिस्से को प्रोटेक्ट करता है ठीक इसके अंदर वाले हिस्से को कहा जाता है cortex ये बना होता है केरोटीन से जो की बालों के strain देता है एंड elastic बनाता है इसके बाद सबसे अंदर वाले हिस्से को कहा जाता है medula जो की बनता है transparent sail से ये हिस्सा basically thick hair में ही देखने को मिलता है दूस्तो hair growth basically 4 phases में होते है मतलब जैसे हमारे जन्म से लेकर हमारे मरने तक कहीं सारे phases रहता है ठीक वैसे ही बालों की उगने से जढ़ने तक का एक पूरा cycle रहता है अगर ये cycle पूरा नहीं होता है तो बाल बहुत तेजी से जढ़ने लगता है नमबर वन एनाजेन फेज के दौरान basically epidermis के नीचे मतलब मान लीजिए scalp के नीचे hair follicles का growth होते है जिससे हमारा hair बहुत छोटे से धीरे धीरे बढ़ने लगता है और hair epidermis के बाहर आते है दूस्तो एनाजेन फेज का duration 2-8 साल तक का होता है मतलब 2-8 साल तक इस फेज के दोरान हमारा बाल बाढ़ने लगता है महीलाओ में जितने भी लंबे बाल होते है वो basically इसी फेज के दोरान होते है पर इसका duration man to man vary करता है इसलिए किसी का बहुत ज़्यादा लंबा बाल होता है और किसी का छोटा क्योंकि energy phase खत्म होने के बाद बालों का बढ़ना stop हो जाता है एक मज़गी बात पता है हमारे body में scalp hair के लावा जितने भी और बाल होते है जैसे कि हमारे आखों के उपर की ये बाल या फिर पूरे body में जो hair रहता है उनका energy phase कुछ 30 से 45 डेस का होता है मतलब 30 से 45 दिन तक growth होने के बाद ये hair और ज्यादा नहीं बढ़ता है और इसलिए scalp hair के लावा हमारे बाकी body hair बहुत चोटे-चोटे होता है एक महिने में लगबग 1 cm तक बढ़ता है मतलब 0.3 to 0.4 mm per day नमबर 2 catagen phase energy phase में hair growth होने के बाद growth बेलकुल रुख जाता है इस phase को कहा जाता है दोस्तो catagen phase इस phase के दोरान hair follicle dermal papilla से detach हो जाता है दोस्तो dermal papilla hair follicle के ठीक नीचे होता है मतलब आप कहें सेखते हो हमारा बाल उगते है dermal papilla से ही dermal papilla basically बनते है connective tissue से and capillary loop से इनके through बालो में nutrients and बहुत सरे signals पहुचता है जो की hair growth में मदद करता है एक चीज में आपको यह पर ज़रूर बताना चाहूंगा दोस्तो dermal papilla और एक hair के बीच में रहता है matrix cells इन matrix cells के growth के वज़े से ही हमारे बाल लंबे होता है बड़े होता है तो ketagen phase के दोरान हमारा hair dermal papilla से अलग हो जाता है साथ ही साथ hair matrix cells का growth भी रुख जाता है और इसी लिए hair को necessary nutrients and signals नहीं मिल पाता है एंड hair growth रुख जाता है इस phase का duration होता है लगबग 2-3 हबते इसके बाद hair एकदम last stage या resting stage में चला जाता है number 3 telogen phase ketagen phase के बाद hair अपना last stages में आते है इसको कहा जाता है telogen phase इस phase में आने के बाद हम कह सकते हैं एक hair mature हो गया है अब ये बाल जढ़ने वाला है इस phase को resting phase भी कहा जाता है इसका duration होता है लगबग 2-3 महीने और एकदम last में exogen phase में हमारा बाल पूरी तरीके से सर से जढ़ जाता है और साथी साथ उसी hair की replacement में और एक नए बाल उगने की सुरबाद होता है energy phase से मतलब इससे अब समझ सकते हो दोस्तों हमारा hair cycle पूरा होने में लगबग 6-8 साल का समय लगता है मतलब 6-8 साल तक एक hair normally हमारे सर में रहता है पर अगर किसी कारण के वज़े से ये hair cycle पूरा नहीं होता है disturb होते है तो सारे phases complete नहीं हो पाते है और तब बहुत तेजी से आपके बाल जढ़ने लगता है नार्मेली 25-100 बाल हर दिन हमारे सर से गिरता है पर hair fall के दोरान इससे कही गुना बाल हमारे सर से जढ़ जाता है तो फिर दोस्तो क्या reason इसका क्यूँ आपके सर से इतने तेजी से बाल जढ़ रहे है और क्या इसका exact treatment है आई ये बात करते है पर हिस्स से पहले चलिए आपको एक fun fact बताता हूँ 2024 में ये दुनिया के सबसे लंबे बालों के Greenwich World Record है Lativa के रहने वाले अलिया नैसरोबा के पास इनके बाल लगबग 8 feet लंबे है बैसे ये record Living Woman के उपर है 2023 के November तक ये record वारत की UP के रहने वाला Smita Srivastav के पास था इनका बाल ते लगबग 7 feet लगबग 13 साल की उमरे से ये अपना हेर लंबा कर रहे थे खेर आप आते हैं हमारे main topic के उपर दोस्तों हेर लॉस का reason बहुत सारे हो सकता है Number 1 Genetic Factor Androgenetic Allopecia या pattern baldness is largely influenced by genetics and is a common cause of hair loss मैं लगब हेर लॉस का एक main reason है Androgenetic Allopecia Number 2 Hormonal Imbalance Hair Loss का एक main reason है hormonal imbalance Hormonal fluctuations के वज़े से particularly DHT मतलग dihydrotestestosterone hair loss में एक significant role play करते हैं इसके लवा भी polycystic ovary syndrome and thyroid disorder के वज़े से भी especially महिलाओं में hair loss होते हैं Number 3 Lifestyle and Environment दूस्तो आजगी date में stressful lifestyle and environment pollution hair loss का एक बहुत बड़ा करन बनते जा रहा है आप में से जितने लोगों का भी बाल गिर रहे हैं उसका main reason है poor diet and high stress level इसके साथ ही साथ रात में अच्छे नींद नहीं आना आजगी date में लोग इतना जादा depressives में रहते हैं और रात में अच्छे से नींद नहीं लेते इसके वज़े से हमारे body parts के damages recovery नहीं होते बिसके लिए जब हम रात में सोते हैं तब हमारे body relax mode में आते हैं nervous system hulka होते हैं जो भी body में damage tissues हैं उसका recover किया जाता है और इसे लिए अच्छे नींद quality नींद सिर्फ hair के लिए नहीं बलके पूरे human body के लिए बहुत जब ज़रूरी है number 4 nutritional deficiencies hair loss की एक main reason है सरीर में nutrients and essentials vitamin की कमिया जैसे सरीर में biotin, iron, zinc and vitamin A and D के कमी के वज़े से hair thinning होते हैं मतलब बाल पतले हो जाते है और hair loss का कारण बनते है number 5 medical conditions and treatments कुछ special medical condition में जैसे cancer, high blood pressures and कुछ treatment like chemotherapy जैसे condition में hair fall सावा भी खें दोस्तों hair fall को लेकर बहुत सरे meat जुड़ा हुआ है मतलब आते जाते हैं आप लोग के मुह से ये सुनते रहते हो पर ये बिल्कुल भी सच नहीं है जैसे कहा जाता है बार-बार बाल धोने से hair fall होते है ऐसा नहीं है दोस्तों बार-बार बाल धोने से नहीं बलकि बाल धोने के वक्त आप जो hairs sample use करते हो जिसमें sulfates, paravins, silicone या alcohol होते है इन chemicals के वज़े से आपके बाल गिरते है दूसरा कभी-कभी कहते है सर में टोपी या helmet पहनने के वज़े से hair fall होते है पर सच तो यह है दोस्तों इसका hair fall के उपर कुछ भी significant impact नहीं है पर darty cap या cloths, scalp infections का कारण बन सकता है Hair loss के उपर अगर recent data की बात करें तो इंडिया में approximately 63.2% लोगों में hair fall का problem है और इसी वज़े से पूरे global market का 14.3% human hair सर्फ इंडिया से ही export किया जाता है United States में 56 million individuals लोग hair loss experience कर रहा है China में लबग 250 million people currently experiencing hair loss South Korea में approximately 61.8% लोगों में hair problem है इतने सारे hyper data और global trends के वज़े से पूरे दुनिया में hair related जितने भी products है और treatments है इसका value बहुत तेज़े से बढ़ रहा है ये market बहुत तेज़े से explode कर रहा है Online हो या offline हर जगा आपको बेस सुमार advertisement and poster देखने को मिली जाएगा Recently आदिवासी Hair Oil, Man Matters, Pilgrim तुरया जैसे company का ad आपके mobile में भर भर के आ रहा होगा इसका सिर्फ और सिर्फ रिजन है hair loss trends in India पर क्या हमें ये खरिदना चाहिए वेल कुछ hair product कुछ हद तक ठीक ठाक है पर बाजार में मिलने वाले जादा तर hair product से आपका hair loss और ज्यादा हो सकता है तो कोई भी hair product खरिदने से पहले आपको इन सारे बातों को अपने ध्यान में राखना होगा आपके hair product में sulfates, paravens, silicons, formaldehyde and formaldehyde releasing preservatives, alcohol, artificial fragrance and colors, pathelets, triclosums जैसे ingredients बिलकुल भी नहीं होना चाहिए बलके कुछ natural ingredients है जो कि आपके hair growth में मदद कर सकती है जैसे argon oil, jojoba oil, coconut oil, carotene, silk protein, biotene, vitamin E, vitamin B5, hyaluronic acid, honey, tea tree oil, etc पर इन सब के लवा कुछ और बात है और साइद ये बाते आपके लिए बहुत ज़ादा important है जाना दोस्तों कोई भी hair oil से बालों का total problem कभी खत्म नहीं हो सकता वो आदिवासी hair oil हो या फिर किसी भी brand का ये हो ही नहीं सकता सबसे पहले तो आपको ये समझना है हर किसी के hair loss या फिर hair problem अलग-अलग reason के वज़े से होता है आपका hair fall या फिर hair loss कमने वाला नहीं है वैसे ही अगर आपका hair loss genetic से आता है genetically होता है तो फिर आप hair loss को रूख नहीं सकते इसी तरीके से अगर आपके बाल सफेद हो गया है तो इसका main कारण है आपके melanocytic cell से melanin का कम produce होना सिर्फ melanin के वज़े से हमारे बाल काले होता है तो बाहर से oil लगने से ये problem solve नहीं होगा and one more thing अगर आपके इस सर में dendrop का problem है तो फिर आपके लिए oil तो बिल्कुल भी suitable नहीं है क्योंकि dendrop basically एक malasigia glova सा नम का fungus के वज़े से होता है ये fungus basically हमारे cvcs gland से निकला oily जैसे sebum को खाते है and उसको metabolize करके allic acid प्रदा करता है ये allic acid सर में epidermis के उपर skin cells को nest करके एक white material प्रदा करता है इसको ही dendrop कहा जाता है और इसलिए अगर आप dendrop के वक्त बाहर से oil यूज करोगे तो फिर आपका dendrop और ज़्यादा बढ़ जाएगा और इसलिए कोई भी hair oil ये फिर hair product maximum आपके hair को silky बना सकता है थोड़ा सा smooth बना सकता है या फिर कुछ हद तक hair pole रो सकता है पर इससे ज़्यादा आप इससे expect मत करिए मैं हमेसे suggest करूँगा अगर आपको hair loss की serious problem है तो फिर आप directly doctor से consult कीजिए आपके hairs की report कीजिए and exactly वो जानने की कोसिस कीजिए किस वज़े से आपके hair loss हो रहा है medically अगर बात करें तो आज की rate में hair transplant और laser therapy बहुत common हो गया है और तेजी से लोग इस system के अंदर आ रहा है मतलब यह treatment बहुत ज़्यादा popular हो रहा है इंडिया में generally hair transplant safe रहता है पर कुछ negative impact या फिर कुछ side effects इसका भी रहता है पर आज की rate में इंडिया में hair transplant हर कोई करवा रहा है तो proper guidance के साथ ही एंड एक expert sergeant के द्वारा ही hair transplant करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बैसे आज की rate में globally एक ऐसा medicine hair growth में use किया जा रहा है जो की बहुत ज़्यादा popular है और यह FDA approved है FDA मतलब food and drug administration दोस्तों इसको कहा जाता है minoxidil जो की एक भैसो dilator होता है and hair follicle में blood circulation increase करके hair growth में मदद करता है इसका इस्तेमाल अभी काफी हो रहा है यह बहुत ज़्यादा popular हो रहा है और यह अभी तक बहुत ज़्यादा save माना जा रहा है और दो कुछ common side effects इसका भी है मैं नीचे description पर इनके बारे में और ज़्यादा information आपको provide कर दूँगा तो ज़रूर check out कर लेना इसके साथ ही साथ laser therapy और hair transplant को लेकर जितने भी सारे queries है आपके बहुत सारे मैं description पर add कर दूँगा तो इसको check out करना बिल्कूल मत भूलना अगर इन सारे चीजों के बारे में आपको और ज़्यादा जानना है तो फिर आप हमारे साथ जूड़ सकते हैं अपर whatsapp channel पर आप join कर सकते हो या पर comment कर सकते हो या पर directly आप हमारे instagram पर message कर सकते हो मैं हमेसे reply करता हूँ अगर आपको informative content पसंद है valuable content पसंद है तो फिर ये चैनल आपके लिए है या पर आपको बहुत सरे ऐसे वीडियो मिलेगा जो कि आपके काम आ सकता है और बहुत ही जादा मज़दार है तो इसके लिए आप हमारे साथ जूड़ सकते हो चैनल को subscribe करके और हाँ वो जो साइट में रखा हुआ गंटी है ना उसको दबाना बिल्कुल भी मत बुलना क्योंकि अगर आप उसको दबाएंगे तो फिर मेरा वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे अगर आपको यह वीडियो सच में पसंद आया तो उस वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना लोगों के साथ सेयर करना और हां कॉमेंट जरूर करना क्योंकि आपके छोटे छोटे लाइक्स कॉमेंट के वज़े से हमें बहुत ज्यादा पॉजिटिव भाइस मिलता है वोट इंटेटिन्मेंट के वीडियो तो हम भी बना सकते थे आज के लिए इतना ही मिलते उसकी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप स्वस्त्र रहिए साब्दान रहिए जय हिंद जय भारत